नमस्कार मित्रो मैं रौशन तिवारी अपने यूटीच में लेट्स एजी टू लर्न पे आप सोगो का स्वागत करता हूं आज हम लोग अभ्यास के भीश में जो पेज नंबर 36 में प्रस्न उतर है उसको हल करेंगे तो आप लोग ध्यान देजेगा अभ्यास कक्षा 9 के अभ एवं 6 ग्राम एथेनोईक अमल अभिक्रित होते हैं 2.2 ग्राम कारवन डायोकसाइड 8.2 ग्राम सोडियम एथेनोड नौएड एवं 0.9 जल के उत्पाद के रूप में प्राप्त होते हैं इस अभिक्रिया द्वारा दिखाईए कि यह परिक्चन द्रव्मान संरक्षन के नि होता है ठीक है दिखें द्रव्मान संरक्षन के नियम के अनुसार किसी अभिक्रिया के दोरान उत्पादों का कुल द्रव्मान सदे अभिकारे को कुल द्रव्मान के बराबर होता है रसानिक क्रिया के दोरान द्रव्मान का छरन अत्वा उत्पाद नहीं होता सोडियम कार् हैं तो नहों अमनु का से को 问 नात सनलतीन है और इसको जोरन का गरफार और द्रमाण सन रख्षन की नियम dit अ इसको आगे देख कैंप देखंड नात उत्पती होता है और नो ध्रबमान का नास होता है ठीक है चलिए आगे देखे प्रसंद दो है अक्सिजन के अनुसार एक अनुपात आठ के अनुपात में सयोजन करके जलने निमित करते हैं टीन ग्राम हेड्रोजन डय्स के साथ पूरन रूप से सयोग करके करने के लिए कितने ऑक्सिजन के आउसकता होगी निमित10 है औरन देखेगा तलतुन के परमौनों सिध्धान का कौन सा अभीग्रेट द्रबमान के संहों हछन का नियम का परिनाम है ताल्टन के प्रमानों सिधान का नियम लिखित अभिग्रेद द्रमान के द्रमान के संद्रक्षन के नियम का परिनाम है प्रमानों अभिभाज सुक्षितमकन है जो रसानी का विक्रिया मेना तो स्रीजित होती है और उसका विनास होता है ठीक है यानगी द्रमान संवेक का नियम हो गया कि द्रवमान को न मुझान बनाईटा है इसको कि या ठिक है चलिए उसके वाद देखिए द्यालतन के परमानुसी ध Imperial का कौन सा अभीकरेत निश्चित अनुपात के नियम की व्यायख्या करता है ए। डालतन के परमानु सिधान्त का नेम लिखित अविग्रित निश्चित अनुपात के नियम की व्याख्या करता है। किसी भी योगी के परमानु के साफेक संख्या एक एवं परकार निश्चित होती है। पेज नमर 36 के बार पेज नमर 40 का प्रस्ण देखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें स्कूफर बहुत चोटे होते हैं ये किसी भी छोटी वास्तू जिनके हम कल्पना तुना नो कर सकते हैं इसलिए एक पर मानु को आंकों से देखना संभव नहीं होता है है जया होता है 1020-9 मिटर होती है ठीक है पेज नमर 40 के बाद पेज पेज नमर 44 का question देखेंगे है निम्न के सूत्र लिखिए जैसे देखें सोडियम ऑक्साइड का Na2O हो जाएगा, एलिमन कुलराइड का AlCl3 हो जाएगा, सोडियम सलफाइड का Na2SO हो जाएगा और मेगनिसम हैड्रोकसाइड का MgOH2 हो जाएगा, याद रखेगा, ठीक है, आगे, निम्न लिखित सूत्रो त्वारा प्रतसित योगिक का नाम लिखना है, तो योगिक का नाम देखें जैसे कि Al2SO4-3 है, एलिमनियम सलफेट का CACL2 हो जाएगा, केलसियम कुलराइड का K2SO4 हो जाएगा, प्रतियम सलफेट का KNO3 हो जाएगा, प्रतियम नाइटरेट का CACO3 हो जाएगा, केलसियम कार्बोनेट का, अब देखें, रसानिक सुत्र का क्या तातपड़ी है, किसी योगिक का संगटक का प्रतिका कात्मक निरूपन होता है, रसानिक सुत्र किसी योगिक के उपस्ट, को को प्रतिकों के माध्यम से प्रकट करता है रसानिक सुद्र के द्वारे हम किसी के प्रतिक की रूप में किसी को किसी तॵत्व को दर्साथ है जैसे CACO3 केलसियम कार्बोनेट कार्बोनेट में केल्सियम का एक कार्बन का एक तथा ओक्जिजन का तीन पर्मानू उपस्तित है यहां पर दर्स आ रहा है ठीक है आगे दिखिया निवन में कितने पर्मानू बिद्वान है पर्मानू की संख्या कर रहा है इसके बाद पेज नमर चालिस का देखेंगे पेज नमर चालिस में पहला कोस्चिन है निमनी यॉगिक के आनुविक द्रमान का परिकलन कीजिए जैसे ह2 का है तो दो गुना एक हो जाएगा उसके बाद ऑक्सिजन का O2 का हो जाएगा दो गुने 16 32 यू हो जाएगा आनुविक द्रमान 32 हो जाएगा CL2 का हो जाएगा 70 और CO2 का हो जाएगा 44 CH4 का 16 C2H6 का 30 C2H4 का 28 NH3 का 17 और CH3OH का हो जाएगा आपको बरतेश ठीक है आगे देखिएगा आगे है निमनी यॉगिक के सुत्र इकाई द्रमान का परिकलन कीजिए से दिया हुआ है J9 का हो जाएगा सुत्र इकाई द्रमान में 81 हो जाएगा 1 गुना 65 जोर 1 गुना 16 कर लिजेगा उसके बाद NA2 O का हो जाएगा 2 गुना 23 और 1 गुने 16 जो इसका सुत्र होता है द्रमान जो है उसको गुना कर देना है के टू सी ओ थ्री का हो जाएगा 2 इंटू 39 इंटू 2 इंटू 12 प्लस 3 इंटू 16 हो जाएगा 138 ठीक है इसके बाद पेज नमर 48 का देखेंगे पेज नमर 48 में है पहला कुस्चिन यदि कारबन परमानू के एक मोल का दरब्मान 12 ग्राम है तो कारबन में एक परमानू का दरब् परमान दिया हुआ 12 ग्राम तो एक मोल के कारबन 6.022 इंटू 10 टूदी पावर 23 परमानू इसलिए कारबन का परमानू द्रब्मान निकालने के लिए 12 बट्टे 6 दसमल इतना गुना तेस पर पावर को कर लिएगा हल कर लिएगा तो 1.99 इंटू 10 टूदी पावर माइनस 23 ग देखें एक मोल सोडियम का द्रब्मान 23 ग्राम होता है एक मोल सोडियम में परमानू का द्रब्मान 6.22 इंटू 6.022 इंटू 10 टूदी पावर 23 हो जाएगा इसका द्रब्मान निकाल लिजेगा तो आपका हो जाएगा 26 दसम लव 18 गुना 10 टूदी पावर 23 उसी परकार लोहे का निकालेंगा तो लोहे का जब निकालेंगा तो यह हो जाएगा 10 दसम लव 7 पहुच इंटू टूदी पावर 23 इसके हिसाब से सोडियम में जो है अधिक परमानू होगा तो हमारा आज का यह वीडियो यहीं समात हो दबा दीजिये ताकि आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए आज के लिए इतना ही फिर एक ने वीडियो के साथ मिलते हैं जय हिंद जय भारत